ना ये मत सोचिएगा कि हमको भी लिमिट आती है और लिमिट आने के बाद रिजेक्ट हो जाता है। मतलब जैसे ही हम अप्लाई करते हैं तो लिमिट आने के बाद जो है ये रिजेक्ट हो जाता है। मैं आपको बता दूँ रीज़न क्या है रिजेक्ट होने का, आखिर में ऐसा क्यों होता है, क्या रीज़न है रिजेक्ट होने का। बाय the way मेरा नाम है रंजीत सिंह और आप देख रहे हो 𝑅𝒮𝑅finance। और मेरा आप लोगों से निवेदन और रिक्वेस्ट हमेशा ही रहता है कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से ज़रूर कर दीजिएगा। अब देखिए रिजेक्ट होने का रीज़न क्या है ब्रांच लोन application पे। अभी मुझे यहाँ पर 1500 मिनिमम लोन 500 रुपये का शो हो रहा है और यहाँ पर जो मैक्सिमम लोन है वो 2500 रुपये का है। मैं चाहूँ तो 500 के लिए भी अप्लाई कर सकता हूँ, 1000 रुपये के लिए भी अप्लाई कर सकता हूँ, देन इसके बाद 1500 रुपये के लिए भी अप्लाई कर सकता हूँ और जो फाइनल अमाउंट अप्रूवल आया है वो 2500 रुपये का है, वो भी अप्लाई कर सकता हूँ। देखिए जब आप ब्रांच application में लोन के लिए आप अप्लाई करते हो तो आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। देखिए कुछ नहीं करना है, आपको या तो आधार ओटीपी दे देनी है। अगर आपके पास आधार ओटीपी नहीं है तो आपके पास फिजिकल जो होता है ना, फिजिकल Aadhar card मेरे पास है नहीं, मैं आपको दिखाता। जो लेमिनेशन में फिजिकल Aadhar card होता है ना, वही यहाँ पर आपको अपलोड करना होगा, क्योंकि अगर आप लोग फ़ोन से या फ़ोन से क्लिक करके अपलोड करोगे तो इनडायरेक्टली जो है ये रिजेक्ट कर देंगे। इनडायरेक्टली आपको मिलेगा ही नहीं, इनडायरेक्टली जो आपका लोन है वो सक्सेसफुली रिजेक्ट हो जाएगा। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि एक फिजिकल Aadhar card होना चाहिए आपके पास, वो मैंडेटरी है, ठीक है। या तो आप आधार ओटीपी का यूज़ करिए, ओके। सो अगर आप आधार ओटीपी का यूज़ करोगे तो बेस्ट ऑप्शन है, आपको इनडायरेक्टली जल्दी मिल जाएगा। अगर आपके पास आधार ओटीपी नहीं है और आधार ओटीपी आप सबमिट नहीं कर सकते हो तो डायरेक्टली आप जो है, आपको सिंपल सा लॉजिक बता रहा हूँ, डायरेक्टली आपको जो है फिजिकल Aadhar card चाहिए। अब देखिए लोन के बारे में डिटेल सभी को पता है, लेकिन लेने का सही तरीका आपको नहीं पता है। लेने का मैं बिल्कुल सही तरीका और सही आइडिया मैं आपको बता रहा हूँ कि आप किस तरीके से यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। बहुत लोगों की लिमिट आने के बाद जो है रिजेक्ट हो जाती है। अगर इस प्रोसेस को आप फॉलो करोगे, I know but 99% ये प्रोसेस काम करेगा। और मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर मैंने पहले भी लिया है और ऑलमोस्ट यहाँ पर मैं अगर मैं कंटिन्यू करता हूँ तो टर्न ओवर यहाँ पर देखने को मिलेगा। जैसे कि 62 दिन का मैं लोन लेता हूँ और कंटिन्यू करूँगा, ये this is the my bank account. और ये अगर, अ, पंजाब सिंडिकेट बैंक अकाउंट यहाँ पे शो हो रहा है, मैं बैंक अकाउंट को चेंज जरूर करना चाहूँगा क्योंकि ये पुराना बैंक है मेरा, तो अभी मैं अप्लाई नहीं करने वाला हूँ। लेकिन मैं सीरियसली बता रहा हूँ गाइस, आप इस प्रोसेस को फॉलो कीजिए। फिजिकल आपको Aadhar card चाहिए और फिजिकल आप Aadhar card अपलोड करोगे तो नॉर्मली जो लोन है आपका अप्रूव हो जाएगा। आप लोग ट्राई करके देखिए। बाय the way अगर कोई भी क्वेरी हो इस ब्रांच लोन application के आपके ऊपर तो आप मुझे कमेंट बॉक्स पे जरूर पूछ सकते हो। I know मैं आपकी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने की बहुत जल्दी कोशिश करूंगा। और बाय the way अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो I know but आप लोग सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।